नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज यादव और आप देख रहे हैं टारगेट 99 चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में लूसेंट वस्तुनि समान ज्ञान से संबंधित भूगोल का यह वीडियो लेकर के प्रेजेंट हुए हैं, जिसमें भारत की मिट्टियाँ के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, आज इसमें टॉप फिफ्टी एमसीक्यू प्रश्न लेकर के प्रेजेंट हुए हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा ले ताकि मेरे द्वारा डाला गया हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। भाग छियासठ, भाग छियासठ, इसमें हम लोग देखेंगे भारत की मिट्टियाँ के बारे में। फर्स्ट प्रश्न है, पहला प्रश्न है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? भारत में आठ प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। क्षेत्रीय विस्तार और कृषि के महत्व की दृष्टि से भारतीय मिट्टियाँ के कितने प्रमुख वर्ग हैं? प्रमुख चार वर्ग हैं। भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? जलोढ़ मिट्टी। भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार है? जलोढ़ मिट्टी का विस्तार सबसे ज़्यादा है भारत के क्षेत्रों पर। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल के आधार पर भारत की मिट्टियाँ का सही अवरोही क्रम क्या है? सबसे ज़्यादा जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है, उसके बाद लाल मिट्टी, उसके बाद काली मिट्टी एवं उसके बाद लेटे लेटेराइट मिट्टी का भाग पाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत के विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती है, इसका प्रमुख कारण क्या है? इसका प्रमुख कारण कारण है जलवायु संरचना एवं ऊंचावच की विविधता होना। नेक्स्ट है, भारत के उत्तरी मैदान में किस मिट्टी का विस्तार अधिकतम है? जलोढ़ मिट्टी का। नवीन जलोढ़ मिट्टी का अन्य किस नाम से जाना जाता है? जो नया जलोढ़ मिट्टी है उसे अन्य किस नाम से जाना जाता है? इसे खादर के नाम से जाना जाता है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? बांगर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सर्वाधिक समृद्ध मिट्टी है? सर्वाधिक समृद्ध मिट्टी जो कि जलोढ़ मिट्टी है, सर्वाधिक समृद्ध मिट्टी मानी जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है, गंगा के जलोढ़ मिट्टी की भूमि सतह के नीचे है लगभग 600 मीटर। गंगा के मैदानी की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। पुरानी कछारी मिट्टी है जिसे बांगर कहा जाता है। निम्नलिखित में किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरता की आवश्यकता होती है? जलोढ़ मिट्टी के लिए कम उर्वरता की आवश्यकता होती है क्योंकि खुद उपजाऊ होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। पुरानी कछारी मिट्टी को बांगर कहा जाता है। भारत के समस्त स्थल भाग का कितना प्रतिशत जलोढ़ मिट्टी से ढका हुआ है? चौबीस प्रतिशत भाग जो कि जलोढ़ मिट्टी से ढका हुआ है। जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चीका की मात्रा लगभग बराबर होती है तो उसे क्या नाम से जाना जाता है?
इसे डोमट डोमट के नाम से जाना जाता है। बालू के कणों और चीका की मात्रा को लगभग दोनों अगर बराबर रहती है तो इसे डोमट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, भारत में पाई जाने वाली कौन सी मिट्टी क्रेटेशियस युग में ददारी उद्भेद से निक्षेपित पदार्थों से बनी है? काली मिट्टी। निम्न में से कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है? काली मिट्टी है जो प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है। कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी होती है। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी को सर्वोत्तम मिट्टी मानी जाती है। नेक्स्ट है, लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? लावा के प्रवाह से काली मिट्टी का निर्माण होता है। नेक्स्ट प्रश्न, काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है इनमें सभी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश एवं गुजरात में काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। नेक्स्ट है, काली मिट्टी किस फसल की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी है? कपास के लिए। निम्नलिखित में कौन सी मिट्टी जैव पदार्थों से भरपूर होती है? काली मिट्टी जो कि जैव पदार्थों से भरपूर होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, काली मिट्टी के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन जो कि गलत है? इसमें जो पहले सही है उसको हम लोग देखेंगे। काली मिट्टी कपास की समृद्धि के लिए आदर्श होती है। इसमें आर्द्रता को अधिक समय तक धारण करने की क्षमता होती है एवं सूखने पर काली मिट्टी में दरारें पड़ जाती है। पर इसमें फोर्थ नंबर है जो कि गलत है, इसकी जुताई अधिक करनी पड़ती है जो कि गलत है। किस मिट्टी का निर्माण बैसाल्ट चट्टानों के विखंडन से हुई है? बैसाल्ट चट्टानों के विखंडन से काली मिट्टी का निर्माण होता है। किस मिट्टी के, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? काली मिट्टी में सिंचाई के लिए सिंचाई, कृषि की सिंचाई के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है, भारत में काली कपासी मिट्टी को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है? काली कपासी मिट्टी को रेगुड़ के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में किस मिट्टी के बारे में यह कहा जाता है कि इसकी जुताई स्वतः होती रहती है? काली मिट्टी की जुताई स्वतः होती रहती है क्योंकि इसमें लंबा लंबा एवं बड़े बड़े दरार हो जाते हैं। भारत में लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार पाया जाता है। लाल मिट्टी का सबसे ज़्यादा विस्तार भारत में आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु में पाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, ग्रेनाइट और नाइस चट्टानों में किस प्रकार की मिट्टी का निर्माण होता है? ग्रेनाइट और नाइस चट्टानों में जो कि लाल मिट्टी की, लाल मिट्टी है जिसका निर्माण होता है। तमिलनाडु के दो तिहाई क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार है? तमिलनाडु के दो तिहाई भाग पर लाल मिट्टी का विस्तार है। लाल मिट्टी, नेक्स्ट प्रश्न है, लाल मिट्टी के संबंध में कौन सा कथन जो कि गलत है, इसमें जो सही है उसको हम लोग देखेंगे। लाल मिट्टी जो होता है से लौह अयस्क की उपस्थिति के कारण इसका रंग लाल होता है। ये शुष्क और आर्द्र क्षेत्रों में पाई जाती है। ये अधिकांशतः तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में पाई जाती है। ये सभी सही है, पर फोर्थ नंबर जो कि गलत है। इसमें दिया हुआ है यह मिट्टी नदी घाटी में पाई जाती है, जो कि गलत है। लेटेराइट मिट्टी के निर्माण हेतु उत्तरदायी है। लेटेराइट मिट्टी के निर्माण हेतु क्या उत्तरदायी है बतलाना है। इसमें अपक्षालन एवं केशिका क्रिया जो कि निर्माण हेतु लेटेराइट मिट्टी के निर्माण हेतु उत्तरदायी है। नेक्स्ट है, किस मिट्टी में लोहे और एल्युमिनियम की ग्रांथियां पाई जाती है? लोहे एवं एल्युमिनियम की ग्रांथियां जो कि लेटेराइट मिट्टी में पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है, लेटेराइट मिट्टी का प्राधान्य है। लेटेराइट मिट्टी का प्रमुख प्रधान है मलाबार तटीय प्रदेश में। भारत में निम्नलिखित में से कौन मृदा समूह लोहे का अतिरिक्त होने अतिरेक होने के कारण अनुर्वर हो, होता जा रहा है? लेटेराइट। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी मिट्टी सूख जाने पर ईंट की तरह कठोर एवं गीली होने पर दही की तरह लिप लिपलिपी हो जाती है? लेटेराइट मिट्टी। लेटेराइट मिट्टी है जो कि सूख जाने पर ईंट की तरह कठोर हो जाती है एवं गीली होने पर दही की तरह लिपलिपी हो जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा कथन जो कि गलत है? इसमें जो सही है उसको हम लोग पहले चर्चा करेंगे। फर्स्ट, थर्ड एवं फोर्थ नंबर जो कि इसमें सही है। पहला है, लेटेराइट मिट्टी सामान्यतः अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। इस मिट्टी में मुख्यतः मोटे अनाज की खेती की जाती है। इस मिट्टी में चाय की भी कृषि की जाती है। पर इसमें सेकंड नंबर जो कि गलत है, यह एक क्षारीय मिट्टी दिया हुआ है जो कि गलत है। लेटेराइट मिट्टी जो कि क्षारीय मिट्टी नहीं है। नेक्स्ट है, इसमें भी बताना है कि कौन सा कथन जो कि गलत है। इसमें भी जो सही है उसको पहले हम लोग देखेंगे। इसमें सेकंड, थर्ड एवं फोर्थ नंबर जो कि सही है। सूख जाने पर यह मिट्टी ईंट की भांति कठोर हो जाती है। इस मिट्टी में लोहा एवं एल्युमिनियम की अधिकता होती है। इस मिट्टी की उर्वरा शक्ति कम होती है। पर फर्स्ट नंबर फर्स्ट फर्स्ट ऑप्शन जो कि गलत है, लेटराइट मिट्टी में सिलिका की अधिकता होती है जो कि गलत है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय कृषि एवं अनुसंधान परिषद अनुसार भारत की लगभग कितने प्रतिशत भूमि मृदा अपरदन की समस्या से प्रभावित है? साठ परसेंट मृदा अपरदन से संबंधित है। धान की खेती के लिए अति उपजाऊ भूमि कौन सी होती है? धान की खेती के लिए दोमट मिट्टी आवश्यक है। छोटा नागपुर पठार पर अत्यधिक मृदा अपरदन के लिए उत्तरदायी कारण क्या है? इसके लिए वृक्षों के बड़े पैमाने पर कटाई होना इसका प्रमुख कारण है अपरदन का। नेक्स्ट है, मृदा अपरदन रोका जा सकता है। मृदा अपरदन जो है से वृक्ष को रोप करके यानी वन रोपण के द्वारा मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। नेक्स्ट है, रेगुड़ नाम है। रेगुड़ जो कि काली मृदा का ही नाम है। नेक्स्ट प्रश्न है, रेगुड़ मिट्टी सबसे ज़्यादा है महाराष्ट्र में, यानी काली मिट्टी का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल है जो महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट है, मखरैला। मखरैला यानी लेटेराइट मिट्टी किसका परिणाम होता है? लेटेराइट जो कि निथरन यानी लीचिंग का प्रमुख कारण होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित अपरदन के प्रकार में से किसके कारण चंबल के खंड बने हैं? चंबल के खंड जो कि अवनालिका यानी नली के कारण बने हैं। किस किस्म की मिट्टी में जिप्सम का प्रयोग करके उसे फसल उगाने के उपाय बनाए जा सकते हैं? अम्लीय। अम्लीय मृदा में होता है जिसमें जिप्सम का प्रयोग करके उसे फसल उगाने योग्य बनाया जा सकता है। नेक्स्ट है, किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है? कार्बनिक पदार्थों की अधिकता काली मिट्टी में होती है। महाराष्ट्र में सर्वाधिक पाई जाने वाली उपलब्ध मृदा का प्रकार है। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा काली मृदा मृदा यानी रेगुड़ मिट्टी पाई जाती है। नेक्स्ट एवं ये आज का आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है? सबसे ज़्यादा जो कि राजस्थान में है, सबसे ज़्यादा राजस्थान में है। राजस्थान में भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे द्वारा डाला गया हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फिर इसी नए के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you, धन्यवाद।